कि हरे क्रिश्टा तो आज हम भगवत गीता का अठार वाद्धिया को एक कंटिन्यू करेंगे कंटिन्यू करते होगे चर्चा करेंगे और मैं चाहता हूं कि आप लोग भी शेर करेंगे अपने अपने थॉट्स शेर करिएगा मैं भी बोलूंगा और आप भी शेर कर सकते हैं कोशन है तो पूछ सकते हैं लेकिन हाथ उठा लिजए एक बार तो मेरा स्टेट्मेंट बिज में रुख जाएगा आप जो ост लोग चर्चा करते करते आगे बढ़ लाए ना इसिर में इस्कास उं कर लेने तो ले जाता है rejection कर लीजए लेकिन हाथ उठा लीजए ओम्नमो भगवते वासु देवाया hopefully अम नमो भगवते वासुदे वाया जारवाश लोग, पिछले दसवाश लोग में आने क्या चाहिए क्या था कल, क्या दे किसी को? साफिक त्याग, पहले तो सन्याश और त्याग का डेफिनिशन देखा तो ईसी की उपर भगवा में बोला है, स्याग की बता है फिक लाजश नजर तामस्त है तो वन्हें जलोग मैं बता है रड़िट, तो सब्से पहले सन्याश किस को बलते है था हग पार्द तुम कल से वहीं कहलती करते है सन्याश कर दूब सन्याश किसको कहते है करronics करने को नहीं पिहास वी प्याद कर एक है कि इस सदो बहुतिक कार्य चूर्ण को छोड़ bubbतिक एक जिसमें बहुत इप्च्छा होती है वो बहुत ही कारी को छोड़ देना है उसको सअन्यासन को जा होते हैं काम्यानां कर्मणगां नियासमद लेकिन उसका फल को त्याग करना वह त्यागDER है कि सवा सजकतर निया संजिक्त पहुष्टी काम कुछ भी नहीं गरान जन्यास्थ और सद्द मतलब है तो उसका फल को चोड़ना यानि काम करना लेकिन वही सन्यास काम को छोड़ना जो बहुत का काम काम करम को छोड़नात और त्याग उसको कहते हैं उसका फल की इच्छा को चोड़ देना है फिर उसके बाद बदो मत बताये थे एक तो कुछ लोग मनीशी लोग कहते हैं कि कर्म को ही छोड़ देना चाहिए और कुछ लोग कहते हैं है तो कि उसको करना चाहिए छोड़ना नहीं चाहिए पिर उन्हें बुला कि यग्यदान अरथ करता के दो यह पना शुद्र करता है मैं अपना मत बताता हूं उसमें तीन प्रकार का त्याक बता है है तामसिक्त्या कौन सा होता है क्यों क्या करते हैं ह MICHAEL GERK तो तो तामसिक क्या कहते है एए इसमागोड पडियस्तर, तो यो कफ़क्तब्य है तो उसको तलजस्ग समझके शोड़े च्या समझके परेशान में, वह राज किया याग है वह तो शरीयक जो कीड़ा है तो परेशान मतलब गल्य है ना हो के कि तो पतामसिक क्या है अपनी है अधियर सब्सक्राइब करता है कि तामसिक में क्यों छोड़ता है करें मोह तश्य परिक्षागो तामस परिकित थे मोह तो कैनी ब्रहाम से उनको लगा कि छोड़ देना ची गलत से मी प्रहम विए उनको समझ पता नहीं कि क्या करना ज्यान ही नहीं फिर वह वो मतलब उसको सोचते है कुछ और उसको द्यूटी समाई तर जोस का डूटी है उसको दूटी निस हमस्ता है और जो डूटी नहीं हुआ है उसको डूटी समस्ता है यह ता मोगूं का लखशन आ कहीं ऑफिक तो क्लीफ में क्या होता है करता यूगंड़ 내 और रजोगुण में कायक क्लेश भयाते हैं चरीर के कश्ट होगा और तकलीफ होगा प्रब्लम होगा ऐसे करके छोड़ देता है और साथोगुण में साथोगुण में कर्म नहीं छोड़ते हैं साथोगुण में उसका पल छोड़ते हैं क्या बता है आइंत कार्य में यह ते हो करते हैं लेकिन संगम और फल संग और फल छोड़ते हैं वह सःत्य ड्याग अ यह यह तो संध्यास की बातने च्याक की बात करने आद जाकर तो फेले भी देशन दिया कि फटल फल और संग चोड़के करना वो त्याग है तो वह यहां रिपीट कर रहा है अब देखो यह 9 श्लोक और अगर देखेंगे दूसरा श्लोक और 9 श्लोक एक जेसर है कि रहे हैं तो सर्वखर्म फलत्यागम प्रभुस्त यागम भिचक्षण आद उसरी श्लोक के बता है तो किसको बलता है करण फल को छोड़ना और वही यहां पर भी बता है प्रशिकन सत्व क्या कि अधि कि शुद्य सत्व शुद्य शुद्य सत्व एक नहीं अच्छुपर्मी से घणा करता है नाहीं सुपर्मी से बित्ट होता है वेरी गुड देखके बता दिया अच्छा वेरी गुड नद्वेश चकुसलम कर्मकुशलय नानुशन चे ते रा चागी यसा तो समा विष्टो मेधा वेच्छे न समसे तुमारे गीता काहा क्या मांकुश गिता होना ची स्टुडेंट हो कि तुम क्या कोई सिनिमा दिखने आ है तो क्या बलता हूं मैं नद्वेश चकुसलम कर्माया नहीं यह आकुशल है यह आशुब है बोलके छोड़ता नहीं है इस शुब है अच्छा है बोलके उसको ग्रहन नहीं करता कि शुद्य सब्सक्राइब में जित्याग है जागी सब्समाविष्ट हो कि सब्समाविष्ट है मेधावी उसका मेधाग शक्ति उनका पूर्ण ज्ञान है और चिन समसया यानि उसको कोई सारी डॉट्स भी नहीं है सारे डॉट्स उसको क्लियर्ड है ठीक है तो यह है कि शुद्य सब्सक्राइब फिर ग्यारवान नंबर्स लोग से करते हैं नहीं देह भ्रताशक्यम् इस तुंकर्मान्य सेशत हा यस्त कर्म फाल अध्यागी सद्ध्यागी सद्ध्यागी यथी यते it is indeed impossible for an embodied being to give up all activities but he who renounces the fruits of action is called one who has truly renounced he yeah so what I am so I am not a day of the task of the day of the day of the day I am a day to burn it and I am a day to burn it and burn it and burn it and burn it and burn it उसका वजन ले मैं, उसका वजन उठाना, उसे भरण, और भरण करने वाला का उने है? भृत, भरता, भरता बलते हैं, ऐसा भरत, देह भरता या नि शरीर को भरण करने वाला कोन आत्मा, नहीं देह भरता शक्यम जट्टुम, उनको शक्य नहीं है नहीं, उनसे संभव नहीं ह किया संभव नहीं है जब तुम कर्माणी असेश अता है पूरी तरसे कर्मों को छोड़ना असेश अता है यानि पूरी तरसे असेश अतला सभी कुछ without exception सभी कर्मों को छोड़ना संभव नहीं है कैए यस तो गर्मफल त्यागी सद्यागी ते मिलिए कि फिर्जिए यह लेकिन जो कर्म को छोड़ना है इस अब इसको शरीर उसके सभी कि शरीर नहीं है शुद्धास अवस्था में दिव्य अवस्था में तो ठीक है थोड़ा साइधार आज है थोड़ा सब्सक्राइब कि सो कि वही असल में जागी है प्रोपा जी तात्पर यह बता रहे हैं कि इस कौन में बहुत सारे करते हैं आपके लोग हों सुद्धने साइइ आणकर सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब प्रुपात का स्टेंडड यह है तो यह प्रापात का स्ट्ενडर्ड दिएक प्रापात स्ट्टेंडर्ड का इंग है मैं अगया है कि स्ट्टेंडर्ड यहां की प्रोपात में नेatos और उसका जुटी पर संट दिंट गउया हाथ है जो बचाया उसका निस गमाया उसका लेकिन उसमें लेकिन रोपाजी यहां क्या बता रहे हैं जो कमाते हैं सब कुछ देते थे एसे एक डिवोटी थे कौन मालू है अचा मुझे नहीं पता है हो सकता है लेकिन एक और है कौन है मैं सुना था वो गुरुमास का जीसे को दें साथ अफ्रीका में तो फेक्टरी है तो 90% और फुरा दे रहते हैं गुरुमास को पैसा है अच्छा है अब गुबाल प्रिश्माराज क्या बोल देते हैं पैसा करते हैं और एक और कोन है मालूम है न न प्रक्वाइशना अब रख समीन अन्हार चाहिक्त और परुमाशीबयूच जानें जर्श्चeing जिएरेट छॉना उप्षाम अ यान और प्र आफ प्रुफ सिछ को और ते कि कि जानाच को यसदुज में कजून अब लबात को औरको क्या करते थे उसे क्या करते थे पूरा पूरा हे ताइसा बहुत-सारे हैं लेकिन वो तो बहुत-ी-्हाई स्टेंड़ेट अग्षर लेकिन प्रोपाद में बोला कम से कम बच्छा आदा देना चाहिए जो कम है उसमें लेकिन आजकल लोग है ऐसा नहीं बोलना हो कि हमको ऐसा नहीं कि फोर्स करना है उनको ह Says लेकिन स्टैंडर्ड जाना हो स्टान भी जरूरी है थोड़ा बहुत करते हैं ह। थोड़ा पहुत द्याम देते हैं तो हम सोचते हैं कि देखो हमने कितना कृफिकार कर लिन सौलेकर लेकिन प्रप्रवपाद का स्टैंडर्डस से कितना नीचा है na right और एसा, ब्रहमचारी इसका भी ote पात का स्ट्ट्रेड बहुत उच्चा है है और सन्यासय का था उख भी वहथ उच्चा है का लेकां सब्सक्राइब प्रहत करना चीगे धिरे धिरेवां ब्रह्मचारी का मता तब, कोई भी सेवा किसी भी समय कियां एक मैं एक तुर्व आ प्रवचन दे रहे थे एक ब्रह्मचारि ऐसा दिवाल पर इसा अ तो वक्ति सिद्धान सा थाकुना उनके दरह देखा वाला तुम जाके शादि करो कि तुमको शेल्टर चेहिए हरी कथा के लआब दुसरा शेल्टर चेहिए आपको इसलिए पहसे लिए पहसे शेल्टर लेलाँ है अनिष्टमिष्टम् मिश्रम चा तृविधा कर्म ना फ्लम हरोत्य आगी नांपृत्या जाहिए नां से कर्दिति माइत कर्म के बार हैं जैने तो गिता नहीं रखतो ऐसी पे देखतो इधर द्याद्ए में तो तीन प्रकार के कर्म में पार हैं कौन से यह गया को अनिश्टम इश्प्र मिन्श्रम्च पूरियों अनिश्टम तर्ट मैजस्च जो अच्छानलगता Geme है जो पसंद नहीं है इसम मतलब पसंद जा पसंद नहीं है वो फल है इस्टम आनि जो पसंद है को और मिष्रम revise मिक्स है तो यह तीन परकार के कर्मव नहीं है अणिश्टम इस्टम मिष्रम्चै अ लेकिन ये किसको होता है अत्यागी ना यानि जो त्याग नहीं करते हैं उनके लिए तीन प्रकार का कर्मफल है लेकिन जो त्यागी है जो सन्यासी है उसके लिए तीन प्रकार का कर्मफल नहीं आते हैं कि यह बहुत इंपोर्टेंट नियम है कर्मफल किसको मिलता है कि कर्मफल किसको मिलता है उसको नहीं बिलेगा कैसे जी कोई बी कर्म कर रहें और कौने कर रहे हैं। कि लेकिन सिर्फ वो ही जो बिना फल की इच्छा किये बिना कौन काम कर सकता है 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 काम करने वाला तो त्यागी है उसका नाम है लेकिन ऐसे कौन कर सकता है जो सिर्फ भगवान की संतुष्ट्टी के लिए कर दो था बिना इच्छा के हो सकत तो मतलब इतक इच्छा नहीं है जाए को इनका भी इच्छा निनला है इसको वहुतिक इच्छा कि अल्दर सब्सक्राइब करने के लिए जो काम किया जाता है वो बहुतिक इच्छा नहीं कि यानि फल की इच्छा में उसको नहीं गिना जाता है तो इसलिए वो का ऐसा करने से वेरो उसको कर्म फल से बंधन नहीं अपो पल नहीं मिलेगा उसके वो फल उनको यहीं मिलेगा अक्रष्ण भक्ति गातार मिलेगा सकॊति दूसरा ही मिलेग। के पंचयतानी महाबा हो गर से बोलो पंचयतानी महाबा हो कारणाने नी बोध में सांखेक्रतांते प्रोप्तानी सिद्धये सर्वकर्मनाम कि तो पंचयतानी कारणानी सिद्धये सर्वकर्मनाम सभी करमों की सिद्धी के लिए करमों की सिद्धी मतलब। कौन झालों कर्मों की सिध्धी मतलब कर्मों संपन्न होने के लिए ना सिध्धन यह उस्की पुर्थी के लिए उसकी Dec स्ट्रीज परफ Another १ॉने के लिए पांच कारण है पंचह एत्टानी कारण आनी इस पांच कारण है कहां बताएं गया है सांख्यक्रतांते प्रॉक्तांते संक्यय यि योग का अंत में बताएम अंधे सांगिव संख्यदर्शन कर जो कंक्लूजन है सांगिदर्शन का जो तो अब कोई प्रश्ण पूछ सकते हैं यहां प्रवपाजी तात्परियां बता रहे हैं कि कैसे संभव है कि कोई काम कर रहे हैं लेकिन उसका फल उसको नहीं मिल रहा है तो इसके लिए भगवान और डीटेल में बता रहे हैं कि काम करने वाला सिर्फ वो विक्ति नहीं है उसके लिए पांच कारण है तो इसलिए वो पांच कारण होने के कारण वो आकेला करता नहीं है वो जो समझ जाता है उसको फल नहीं मिलेगा तो सांग के योग क्या है कि सांग के मतलब ज्ञान और सांग वेदान्त का मतलब क्या ज्ञान का अंद तो यह सब परपाजितात्पर यह बता रहे हैं अगले श्लोग में यह पांच कारण वता रहे है देखे अधिश्ठानम दधाकर्ता कारणम चप्रथक्विधम विधास चप्रथक्चेष्टा दैवं चैवात्र पंचमं कौन से पांच कारण है अधिश्ठानम यानि स्थान जहां पर आप काम करते हो तथा करता करता यानि करने वाला करनम करनम यानि क्यों जिसके मार्जम से काम करते हैं चैश्ठानम करते हैं कैसे काम करते हात्यों से पेरों से आंखों से आपने बोलने से, जिवान से, जिन इंद्रियों से हम काम करते हैं, इंस्ट्रुमेंट से यूज करते हैं, ठीक है, तो वो करन है, जैसे अब उपकरन बोलता है न, उपकरन मतलब, जो इंस्ट्रुमेंट है, जैसे इधर से आपको जेन जाना है, पैदर तो नहीं जाएंगे, कोई कार हां कार में जाएंगे ने नवी बिस में जाएंगे किसी में जाएंगे नह츠 बाक्रन हो JOHN कर में काम कर दो है को कार वाँ यह कारन किया है जिस्ञा का कर दो सी कर्मेंदरे ग्यानेन पर कि मुखे रुप से कर्मेहं दरी तो ये करण है फिर विविविधास चेच्श्टा अलग-अलग प्रकार की प्रयस चेश्टा जो आप प्रयास करते हो और पांच्वा को एक वा है डेवम है दैवम चैवात्र पंच्वा है फांच्वा कारण क्या है दैवम है ठीकर किस जोटाद भर खोच मतलब शुप्रीव अधिश्टानम यानि स्थान जहां पर किया जाता है आप सुनने रहें तो फिर मैं क्या बोलूँगा अधिश्टान से पहले बता है कि जहां पर करते हैं जगर फिर उसके बाद करता करने वाला और फिर करनम इंद्रिया फिर चेश्टा प्रयास और पांच वा क्या है भगवान तो यह पांच क्या वज़ें उसको कारण है यह पांच चीज़ों के वज़े से कर्म होता है यानि यह सब अगर चारों भी अगर होगा लेकिन देव भगवान अगर उसको प्रमिट नहीं करेगा तो यह उसका अनुमत्य नहीं देगा अगर भगवान तो यह चारों होते हुए भी कर्म नहीं हो यह पांच व जब होते हैं तब ही कर्म होता है अध्यात्मिकारी के लिए तो अध्यात्मिकारी का मतलब क्या होता है भक्ति के लिए सिर्फ आत्मा और परमात्मा के बीच में है बक्ति के लिए अगर शरीर और इंद्रिया है तो उसको प्योग कर सकते हैं अगर नहीं भी होगा तो भक्ति हो सकते हैं आत्मा परमात्मा है वो तो शुद्ध परमात्मा और भगवान और आत्मा के बीच में सम्मन्द है न लेकिन यहां बहुत दिक कार्यों के लिए यह पांचों ज़रूरी है यह तो पता दिया अगले श्लोक शरीरवां मनोभिर्याद कर्म प्रारभते न रहा न्यायम वाव परितम वाव पंचयते तस्यहे तवहाद आप दोनों स्लोक ने बोले हैं रिपट करिए शरीरवां मनोभिर्याद कर्म प्रारभते न रहा न्यायम वाव परितम वाव पंचयते तस्यहे तवहाद अचली साउंड जब मंत्र उचारण करते हैं तो एकदम क्लियर और जोर से आना चाहिए यह मंत्र है न यही भगवजिता का स्लोक भी मंत्र है तो क्या बोलगा हूं तो जो बी हम काम करते हैं विक्ति अपनी शरीर मन और वचन से शरीर मन और वचन से शरीर अवांग मनो भिर शरीर वाक और मनस इन तिनों से जो भी कार्य करते है कर्मक तारब्ध आत्मानम के वलं तु यहा पस्यत्यकर्त बुद्धित्वान नसा पस्यत्य दुर्मति ही त्रेवं सतिकर्तारम यानि जो अपने आपको करता समझता है केवल आत्मानम केवल खुद को ही अकेला करता समझता है केवल आत्मानम यानि केवल खुद को ही अगर करता कोई समझता है वो यहां पर बता रहे हैं पस्चति अकृत बुधित्वा जो जो अकृत बुध्धी यानि बुध्धी नहीं होना जो बुध्धी नहीं के कारण उनको ज्ञान नहीं होने के कारण ऐसा देखता है और नसब पस्चति दुर्मत ही वो असल में देखता नहीं है समझ गया ना पस्चति नसब पस्चति यहां पर दो शब्दे हैं वो क्या देखता है क्या देखता है बोलो क्या देखता है समझ में नहीं आ रहा है आपको क्या देखता है वो दूर्मत है आपको करता समझता है क्यों करता मनता है भगवान उनको देखने पार है जुश्टा क्या नहीं है लुक्त अपने शुक्त cácव स्मस्स्ता है ओ यह सोक रहें कि आत्मानम केवलम करता रहें、 मतलब मैं अकेला ही करता कूं आइसे समयद रहे!!! वह उसका द्रिष्टी है क्यों वह ऐसे सोच रहे!! अक़त बुढ्धित्त आत्त मतलत द्रिब krijम हो नyun हो सा कारा ह SAY सुनिए मैरा complete होने तो बुद्धी न होने के कारण वो ऐसा देख रहे हैं कि मैं अकेले करता हूं लेकिन नस पास्चती असल में वो सही चीज को नहीं देख पा रहा है तो आज इस नहीं देख पा रहा है इसलिए वो दुर्मती है समझें इसलिए दुर्मती यहां पर नेंख करते हैं लेकिन कशिएर में असल में देख रहा है ने आपय पस्षति भग्हाग वेट गोक्तंते चिंटकर जो देख रहा है तो यहां यह देख रहा है कि में करता हूं लेकिन असल में वो नहीं देख पा रहा है हां बता ही किया बुल रहा है हां सबती है हां आफ कूर्स तब जो तब हम चीजेशने लिए अज्ञ्यान के बश्ण में है फिर यस्यना हंक्रतो भावो बुद्धिर यस्यना लिप्यते अत्वा पिसा इमालो काम नहंति ननी बद्ध्यते नहंति ननी बद्ध्यते नहंति ननी बद्ध्यते देखो नहंति ननी बद्ध्यते हत्वा पी इमाल लोकान हत्वा पी नहंती नहीं बच्चते इमाल लोकान का मतलब क्या है यह यह लोकों को इन सारे लोकों को हत्वा पी सबको मारने के बाद भी नहंती वो किसी को नहीं मार रहा है अगर सबको मार रहेगा तो भी वो किसी को नहीं मार रहा है कौन जो यस्य न अहंकर तो भाव जिसके अंदर अहंकार नहीं है वो सब को मारते हुए भी किसी को नहीं मार रहे हैं हत्वा पिसा इमाल लोकान इमाल इमाल लोकान यानि इस इस लोक में जितने लोग हैं, उन्स सब को मारने से भी वो नहंती, वो किसी को नहीं मारता है, और इसलिए नहीं बढ़ जाते हैं, वो बंधित नहीं होगा, सुनो, इसका explanation हो जाए इसके बाद, यसें नहां कर तोभावो, इसके अंधर हंकार नहीं है, बुद्धिर यसें नलिप्यते, जिसका बुद्धी आसक्त नहीं होता है उस काम से, जिसकी बुद्धी उस काम से आ सकते नहीं होता है जिसका हंकार नहीं है वो पुरे लोगों के सभी लोगों को मारने के बाद भी वो किसी को नहीं मार रहा है और इसलिए वो नहीं बढ़ जते वो बंधन में फसेगा है यह उसका मेरी बताई अर्जन के लिए तो बोल रहे है इसलिए अगर यह सब को भी बारेगा तो भी किसी को नहीं मार रहा है और इसलिए बंधन में भी नहीं बसेगा यह यानि जो अहंकार दो चीज़ बताए एक तो ना अहंक्रतो भावो इसके अंदर अहंकार के भाव नहीं है उसके बाद बुद्धी नलिप्रते यानि आसकत नहीं होता है यानि इसका बुद्धी आसकत नहीं होता है यानि अटाच नहीं होता है वो व्यक्ति जिसका आसकती नहीं है और इसका अहंकार नहीं है उसको मारने के बाद भी किसी को नहीं मार रहा है इसलिए लेकिन हमको अहंकार और आ अब प्रश्णी आ सकता है अहंकार और आ सकते नहीं तो क्यों मारेगा सब को कोई आतंखवादी इसकोप्यों कर सकता है अहंकार आ सकती है बिना सब को मारने से भी किसको किसी को नहीं वाना अब आर एक उस नहीं है ओडर देने वाल जो मारेगा जो जो इसको मारेगा को इसको अड़र देने वाले होते ना अतंखवादी के उपराणो देने वाले तो बहुत है तो प्रमाणी गुरु सादु सास्त्रिया भवान के मातरश्यू तो उनके लिए उनको प्रमाणी नहीं, उसमें व्यक्ति को सबसे पहले धर्म युद्ध होना चाहिए, धर्म युद्ध का मतलब क्या होता है, अब ये कुरुप्षेतर युद्ध में क्या हुआ, ऐसा नहीं कि कोई भी टाइम रात में मार लिया, पीछे से मार लिया, जो करते हैं वो धर्म युद्ध नहीं, वो भी हुआ, लेकिन वो अधर्म युद्ध होना चाहिए, उसका कारण सही होना चाहिए, पहले युद्ध नहीं किया हो, कितने बार प्रयास के युद्ध एवोइट करने के लिए, दूद को भेजे, भगवान कृष्ण खुद गये दूद बनके, व्यास देव बताए, व कुछ नियम कानों के अनुसार, ऐसा नहीं कि कोई बच्चों को मार दिया है, और औरतों को मार दिया, ऐसा नहीं, युद्ध भूमे में, सामने-सामने, क्षत्रियों का बीच में, वो भी युद्ध करने के लिए है, ये भी युद्ध करने के लिए है, वो धर्म युद्ध तो जो भागर है जो शरनागत है जो औरत है जो कायर है जो आपसे कम शक्तिशाली है उनको नहीं मार सकते हैं युद्ध भी समान के बीच में होना चाहिए कि आप एक 47 लेकर आके ऐसे ही बेठे हुए लोगं को मार देना यह धर्म युद्ध नहीं है और उसका कारण भी सबसे पहले सही होना चाहिए बहुत सरे चीज़ें हैं उसमें वह सब क्रेटीरे जब फुल्फिल होता है तब वह धर्मियों देता वह भगवान के तरह साथ है ज्यानम ज्यायम परिज्ञाता त्रिविधा कर्म चोधना करनम कर्म कर्देदी त्रिविधा कर्म संग्रहा कर्म चोधना चोधना का मतलब कर्म करने की इच्छा जो पेदा करता है कर्म करने की इच्छा पेदा करने वाला है वो तीन प्रकार के हैं कौन से ज्ञानम ग्येयम परिज्ञाता ज्ञानम मतलब ग्यान ग्येयम ग्येयम का मतलब क्या है जिसके बारे में जाना जाता है जिसको जाना जाता है वो ग्निये है रैट for example हम Krishnaji के uk Krishna के लिला चर्चा करना है तो वहाँ ग्निये क्या है क्रिशन है subject जिसके बारे में आप जाना है विशाय और परिग्ञाता परिग्ञाता मतलब किया लिखाए पड़ो परिज्ञात पक्या मेनिंग लिखा है किया लिखा है यहाँ धन्वर यहाँ तीन चीज़ कौन से हो गए जानने वाला जिसके बारे में जाना जाये जानने वाला जिसको जाना जाए वो और ज्ञान समझ गया ना ज्ञानम ज्ञयम परिज्ञाता ये तीन है कर्म चोधना कर्म करने की इच्छा इन तिनों से पेदा होता है जैसे आपको मालूब में उज्जेन में जोधर लिंक महा कालिश्वर है तो तो आपको महा जाने की इच्छा होई महा जाने की इच्छा किन चीजों से हुआ तीन चीजों से हुआ एक तो महा कालिश्वर है वो तो गें है गें है ना सब्जेक्ट है तो हाँ महा कालिश्वर है उनको देखना है इसलिए इच्छा होई और यहां से अप ज्यान है यहां से एक गंटा लगएगा देर गंटा जाने में और आप जाना आचांते हैं दियन आप उप इसक्छा हुआ उसकावरत करक्म करने की आपके अंदर इसक्छा पेदा है आप यन strict रिंद्व अवय कर्म संग्राहा यानी का कवकरने के लिए जो है आवश्यक सामगरी आवश्यक सामगरी को से कवकरने के आवश्यक सामगरी कौन करें और यहां से जा रहें आप कार ले के जा रहे हैं थो करना मियानि आपके इंद्रियां कर्म जाना और जाने वाला कौन है आप में करता यह तीन है करम संग्रह जब उसका प्रेरणा मिलता है काम करने की इच्छा प्रेरणा आता ही है और करता भी है तो तब उसके साथ इंद्रिया भी है तो तब काम बन जाता है मियानम कर्मच कर्ता चा तृतः भगुन भेदत तहा प्रोच्य देगुन संक्याने यथा वच्षृनु तान्य पी यथा वच्षृनु तान्य अपी मैं जायदा फास्त बोलनांगे श्लोग तो तिरदेवी गुणा भे दिए देता है तो तीन गुणों के अनुसार ज्ञानम कर्म चा करता अचा तीन पकार का ज्ञान है तीन पकार का कर्म है और तेन पकार का करता भी है यह बताने वाले हैं तो उसमें फिर हम दो जाएंगे पर सहर्चा करेंगे फिर उसके लिए फिर ये पॉण से तीन प्रकार का ग्यान प्रकार कर्म प्रकार का पड़ा तो नौश लोग ओ अ पहले तो कि यान कर्मोर करता है किया कि पहले तो शुरूराद में वहां टीन प्रगार की टैक कि विसे में अभी तब क्या चर्चा हो उसके बाद क्या सर्चा हुआ हां तो चर्चा यह हो ना की कर्म बदन में फनी फसता है बता है ना को सही द्रिष्टी क्या है ये बताया कि जिसका अहंकार नहीं है इसका गलत द्रिष्टी वो उसका है जो इसको अहंकार है वो बताया है और जिसको अहंकार नहीं है वो कर्ममंदन में नेफसता है ये भी बताया है ये पांच कारण बताया है पांच कारण बताया है इश्ट अनिष्ट और हुआ मिश्टन देह कि ये स्लक है कर न हम ऒजफाए न इसके पर रहे हैं इंसान कर आट करता इश्फ ही नहीं रएगी कर्म कैसे रवब है इश्फ वो सकता है ना एक यह और यह ऑन की संतुष्टि के लिए अधियात्मिक और बोट 7 करने के लिएुआ कि अध्यात्याद्मिक इच्छा हो सकता है जब अध्यात्यात्याद्मिक इच्छा ओगा ना फिर बहुत цен नहीं हूंद surrounds को अम मतलब करों बंकर नियुक्स अपनー कि शमनी में अध्यात्यात्मिक इच्छा मतलब का वो सत्व गुण में आता है शास्त्रों के नसार विधी समझ के जो करते हैं जो कर्तव्या कर्तव्य में थी में पार था यह नहीं वह काम बताए गए जिसको कर्तव्य समझ कर काम करना लेकिन भगवान के प्रति प्रेम से कम करना किते थिव्य है भूल कर डूक्र समाज करना है लेकिन केन करना पड़े सब्सक्राइब कोई लिए anders इस तरहें करना पड़ेगा ऑप हो भी शिच मुझ आते नियों कि ये मेरा असली और उजिग ज्चेश्जव तो निज्य धर्म है, आत्म का स्वभाविक धर्म है, इसलिए करना पड़ेगा, वह लेकिन. अब दिप्रिक्स होगा, वो तो डर है, डर के मारे करना है. कम से कम हाँ, सत्वगुण में है, तोड़ा ज्ञान है उसको, लेकिन वो शुद्ध नहीं है, दिव्य नहीं है, दिव्य वो होता है, जो सिर्फ ये समझ के करते हैं कि मेरा स्वाविक धर्म है, बगवान की सेवकर, और उससे भी उन्चा प्रेम से, वो तो सबसे उपर है. ओके, और कोई प्रस्ण है, एक स्रीमत भगवत गीता की, एक स्रीमत प्रभवाद की, गवर प्रेमारान की.